आम तोर पर प्राणवायू से ही आपकी सांसें और विचार प्रक्रिया चलती है. ऐसा हुआ तो शरीर में जड़ता आ जाएगी. ना भी और गले के गढ़े के बीच आपके प्राण सही तरीके से काम नहीं करेंगे. आपकी सांसें, विचार प्रक्रिया और सूंगने की शक्त कम हो जाएगी एक जीवन्त इनसान बनने के लिए ये तीनों बहुत जरूरी हैं शरीर में कई तरह की हलचले होती हैं सभी इसे कुछ हद तक जानते हैं अगर आप एक डॉक्टर हैं तो आप खून के प्रवाह के बारे में सोचते हैं और दूसरी ग्रंथियों के बारे में भी जिनसे आपका मूड और अनुभव तै होते हैं पर उससे भी गहरा कुछ है यानि पहली चीज है उर्जा की गती सिस्टम में सभी वाईयों की हलचल में रुकावट नहीं होनी चाहिए तो शरीर में विशेश रूप से सिर में महत्वपूर्ण मार्ग हैं अगर ये मार्ग ब्लॉक हो जाएं तो खुद को उल्लासित रखना महनत का काम होगा तो इसे आधार मानते हुए हम अगली पाँच पूर्णिमाओं पर उस सिस्टम को समझेंगे जिससे आनंद और उल्लास पैदा होता है तो ये सिस्टम क्या है हमें क्या करना चाहिए वायू शब्द का अर्थ है वो जो चलता है इसे आम तोर पर हवा कहते हैं अभी यहां तेज हवा है यहां आसानी से महसूस हो रही है हवा से कई चीजें हिल रही है तो वायू नाम का ये पहलू जो गती करता है ये एक तत्व है शरीर में ये बुन्यादी रूप से पांच वायू के रूप मौजूद है अगर आप इसे और गहराई से समझना चाहें तो दस वायू है अगर आप सभी पेचीदगियां जानना चाहें तो 84 वायू है पर वे बहुत सूक्षम हैं उन्हें अच्छे से समझने के लिए आपको कई जन्म लेने पड़ेंगे आम तोर पर अगर आप पांच वायूं को सक्रिय कर लें तो बाकी भी सक्रिय होकर काम करने लगेंगी इनका नाम वायू है क्योंकि सिस्टम की हर हलचल इन से होती है पाचन प्रक्रिया में हलचल इन्हीं पंच वायूं से होती है चक्र चलने चाहिए पोशक तत्व शरीर में पहलने चाहिए कोशिकाओं या सेल्स से कच्रा साफ होना चाहिए हर चीज के लिए हलचल जरूरी है अगर हलचल रुख जाएगी तो आप देखेंगे कि शरीर में जीवन टिक नहीं पाएगा तो ये हलचल पूरी तरह से हो रही है या आधिय धूरी है हम इसी पर ध्यान देना चाहते है सांस लेने का सही तरीका क्या है आप बच्चों को देखे आप पाएंगे कि सोते समय बच्चों की सांसे काफी हद तक गले के गड़े से नाभी के बीच होती है उसका पेट नहीं फूलता बस यहां से यहां तक यहां नहीं बड़ी उम्र के कुछ लोग शायद पूरे पेट से सांस लेने लगे हो ऐसा होगा तो शरीर में जड़ता आजाएगी अगर आपकी नाभी के नीचे गैस पैदा होती है यानि अगर आप वैसी चीजे खाते हैं जिन्होंने इनर एंजिनेरिंग की है उन्हें हम यह बता चुके हैं अगर आप बहुत ज़ादा कंद युक्त या ट्यूब्रस चीजें जैसे आलू वगयर खाते हैं तो आपकी नाभी के नीचे गैस पैदा होगी वहाँ गैस पैदा होने से नाभी और गले के गड़े के बीच आपके प्राण सही तरीके से काम नहीं करेंगे और आपकी सिस्टम की गती शीलता कम हो जाएगी इसे लिए जो लोग ध्यान करना चाहते हैं जो छात रहें या जिन्हें अपना दिमाग केंदरित करना है और लंबे समय तक जागना है उन्हें वे चीजें नहीं खानी चाहीं आज दुनिया भर में ऐसा हो रहा है जैसे जैसे दुनिया के लोग या मूर्ख सोचते हैं कि वे ज्याद से ज्यादा आधुनिक हो रहे हैं उनका भोजन उतना ही पुराना होता जा रहा है वे सोचते हैं ताजा भोजन असभ्यों के लिए है जो खुद को सभ्यमानते हैं, वे सूपर स्टोर से एक बॉक्स खरीदते हैं, जिस पर लगा प्लास्टिक वे फैंक देते हैं, ये जानते हुए कि इससे परियावरण को नुकसान होगा, और कैन आम तोर पर प्लास्टिक या अलुमिनियम का होता है, वे उसे माइक्रोवेव म गर्म करते हैं, जो खाने से पहले एक और गलती है, ये शायद कम से कम तीन महीने पुरा ना हो, नई नई वो रेफरिजरेटर में था, उसमें प्रिजर्विटिव हैं, ताकि वो भोजन खराब न हो, ये दोहरी भूल है, अब योग परमपरा में आपको हर पकी हुई चीज जादा से जादा डेड़ घंटे में खा लेनी चाहिए, कुछ चीजों के लिए चार घंटे तक ठीक है, उसके बाद नहीं खाना चाहिए, वो चाहे जितना भी स्वादिष्ट या अच्छा हो, उसे छूना नहीं चाहिए, क्योंकि उससे सिस्टम में गैस बनेगी, गैस बस केवल पेट में ही नहीं है, जो आप आसानी से महसूस कर सकते हैं, पर आपके सिस्टम में वायू बनेगी, जो आपकी प्राण वायू के खिलाफ काम करेगी, यानि उससे आपकी सांसे, आपकी विचार और आपकी सूंगने की शक्ति, ये चीजें धीरे-धीरे कमजोर होती जाएंगी, एक जिवन्त इंसान बनने के लिए ये तीनों बहुत ज़रूरी हैं, ये सभी प्राणों को अलग-अलग मात्राओं में सक्रिय करने के अलग-अलग तरीके हैं, तो एक सरल चीज आप ये कर सकते हैं, करीब 6-7 मिनट तक आप देखेंगे कि सिस्टम में फिर से उजा जाएगे